BBC Duniya में आज देखिए, मुश्किल में डोनाल्ड ट्रंप। पॉर्न स्टार मामले में लटक रही डोनाल्ड ट्रंप पर गिरफ्तारी की तलवार। ट्रंप पर लगे हैं अपने संबंधों पर सार्वजनिक तौर पर बात ना करने के लिए पैसे देने के आरोप। 2016 के राष्ट्रपति चुनाव से पहले का है मामला। स्वागत है आपका BBC Duniya में, मैं हूं Vidit मेहरा। America के इतिहास में पहले पूर्व राष्ट्रपति जिन पर चल सकता है मुकदमा, क्यों जानेंगे कवर स्टोरी में, लेकिन पहले हेडलाइंस। बूचा को रूसी सैनिकों के कब्जे से छुड़ाने के एक साल पूरे। इस मौके पर बूचा में एक समारोह में शामिल हुए यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की। बूचा में रूसी सैनिकों पर है नरसंहार के आरोप। ज़ेलेंस्की ने कहा, इस युद्ध अपराध के दोषियों को दी जाएगी सजा। बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने कहा, रूस के परमाणु हथियार रखने को तैयार है उनका देश। कहा, पश्चिमी देशों की धमकी से बेलारूस को सुरक्षित रखने में मिलेगी मदद। हाल ही में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने किया था टैक्टिकल न्यूक्लियर आर्म्स को बेलारूस में शिफ्ट करने का ऐलान। सेमीकंडक्टर चिप बनाने में इस्तेमाल होने वाले उपकरण के निर्यात पर कंट्रोल के जापान के फैसले की चीन ने की निंदा। कहा, तकनीक और कारोबार के मामलों में ना हो राजनीति। इससे पहले America और नीदरलैंड्स ने भी लगाया ऐसे ही प्रतिबंध। इंदौर में रामनवमी को हुए हादसे में अब तक 35 लोगों की मौत। बावड़ी से निकाले गए 20 लोगों के शव। कल रामनवमी के मौके पर मंदिर में बावड़ी की छत गिरने से हुआ था हादसा। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज BBC Duniya में। America की राजनीति फिर सुर्खियों में है। America के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, जिन पर न्यूयॉर्क की एक ग्रैंड ज्यूरी ने एक मामले में आरोप तय किए हैं। क्या है ये मामला और क्या इसमें डोनाल्ड ट्रंप को राहत मिल सकती है? इससे उनके पॉलिटिकल करियर को कितना नुकसान पहुंचेगा? इन सब की बात कवर स्टोरी में। डोनाल्ड ट्रंप America के पहले पूर्व राष्ट्रपति बन गए हैं जिन पर एक आपराधिक मुकदमा चलेगा। मामला है एक लाख तीस हजार डॉलर्स के भुगतान का, जो ट्रंप ने साल 2016 में के अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव से ठीक पहले पॉर्न स्टार stormy daniels को अपने कथित अफेयर पर चुप्पी साधने के लिए दिए। इस मामले की तफ्तीश कर रही एक ग्रैंड ज्यूरी ने वोट कर ट्रंप के खिलाफ इस मामले पर आरोप तय किए। केस की डिटेल्स अभी तक सार्वजनिक नहीं की गई हैं। ट्रंप का कहना है कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है।
ट्रंप ने सोशल मीडिया का सहारा लेकर अपनी बात कही और कहा कि न्यूयॉर्क में मामले की निष्पक्ष सुनवाई नहीं होगी। उन्होंने लिखा कि वो मुझ पर यह झूठा, भ्रष्ट और शर्मनाक आरोप इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि मैं अमेरिकी लोगों के साथ खड़ा हूं और वो जानते हैं कि न्यूयॉर्क में निष्पक्ष सुनवाई नहीं होगी। मामले पर टिप्पणी करते हुए उन्होंने प्रेस से कहा था कि इस मामले के पीछे राजनीति है और उन्होंने मैनहट्टन डिस्ट्रिक्ट अटॉर्नी की, जो इस मामले में मुकदमा चला रहे हैं, उनकी आलोचना भी की। देखिए बीबीसी संवाददाता जॉन सडवर्थ की ये रिपोर्ट।
यहाँ मीडिया की भारी मौजूदगी काफी कुछ बयां कर रही है। वैसे तो डोनाल्ड ट्रंप ने America की राजनीति में कई बार सुर्खियां बटोरी हैं, पर इससे ज्यादा नहीं, क्योंकि इस बार उन पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। America के पूर्व राष्ट्रपति ने नाराजगी जताते हुए एक बयान जारी किया और पूरे मामले में अपने राजनीतिक विरोधियों को जिम्मेदार ठहराया। उन पर जो मामला है उस पूरे विवाद के केंद्र में है ये महिला, पॉर्न स्टार stormy daniels. साल 2016 के राष्ट्रपति चुनाव में ट्रंप की जीत से पहले इस पॉर्न स्टार को एक लाख तीस हजार डॉलर्स का भुगतान किया गया था ताकि वो सार्वजनिक तौर पर ट्रंप के साथ अपने कथित रिश्ते को लेकर कोई बात न करें। ट्रंप ऐसे किसी भी रिश्ते की बात से इनकार करते रहे हैं। साल 2018 में ट्रंप के वकील माइकल कोहेन इस मामले में दोषी करार दिए जा चुके हैं। जेल से बाहर आने के बाद माइकल कोहेन ग्रैंड जूरी के सामने इस मामले से जुड़े कई सबूत दे रहे हैं।
Right? What this is is
ये बदले की कार्रवाई नहीं है, ये जवाबदेही तय करने की बात है। डोनाल्ड ट्रंप पर केस चले और वो दोषी साबित हो, ऐसा मैं बस इसलिए नहीं चाहता क्योंकि मैं उनकी बातों से असहमत हूँ। ये जवाबदेही की बात है। बुरे कामों के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराया जाना ज़रूरी है।
लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ट्रंप को इस पैसे के भुगतान के बारे में पता था? उनसे जुड़ी संस्था ने ही ये भुगतान किया था, हालांकि वो इससे इनकार करते रहे हैं कि उन्हें इसकी जानकारी थी। अगर वो इस फैसले को मानने से मना नहीं करते हैं तो आने वाले दिनों में उन्हें न्यूयॉर्क आना होगा। उन पर केस चलेगा, मेरे पीछे इस बिल्डिंग में उनके फिंगरप्रिंट्स लिए जाएंगे, आरोपों के बारे में उन्हें बताया जाएगा और फिर औपचारिक रूप से जज के सामने एक याचिका दायर करनी होगी। ये असाधारण हालात होंगे जिसमें पहली बार America के किसी पूर्व राष्ट्रपति को गिरफ्तार किया जा सकता है। गौर करने वाली बात है कि उनके खिलाफ ये कार्रवाई फेडरल प्रोसिक्यूटर नहीं बल्कि न्यूयॉर्क के अटॉर्नी जनरल एल्विन ब्रैग की तरफ से शुरू की गई है। ब्रैग एक डेमोक्रेट हैं, इसलिए ट्रंप का यह आरोप है कि मामला न्याय का नहीं बल्कि राजनीतिक है। ट्रंप दोबारा राष्ट्रपति की रेस में शामिल होना चाहते हैं। ऐसे में ये सब उनके लिए राजनीतिक तौर पर फायदेमंद हो सकता है, पर विपक्ष को ये उम्मीद होगी कि राजनीति के नियमों को अक्सर तोड़ने वाले ट्रंप इससे राजनीतिक तौर पर तबाह हो जाएं।
और इस मामले का डोनाल्ड ट्रंप के पॉलिटिकल करियर पर कितना असर पड़ेगा, बता रही हैं वॉशिंगटन से बीबीसी संवाददाता नोमिया इकबाल।
Politically,
राजनीतिक तौर पर देखें तो हमें ये नहीं पता कि इससे डोनाल्ड ट्रंप को फायदा होगा या नुकसान।
We don't know yet whether this will boost Donald Trump or deflate him.
इसे दो हिस्सों में देखा जाना चाहिए।
So I think you can look at it in two parts.
पहला, रिपब्लिकन पार्टी की ओर से राष्ट्रपति पद के लिए नॉमिनेशन और दूसरा, साल 2024 में होने वाले राष्ट्रपति चुनाव।
Uh, first of all, the Republican nomination for the presidency, and then the presidential race itself in 2024. So in terms of the Republican nomination, Donald Trump is the front runner.
रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से जो दावेदार हैं उनमें ट्रंप सबसे आगे हैं।
There are other people who have announced they're running, uh, but uh, his closest rival would be the Florida governor, Ron DeSantis, who hasn't announced he's running, but is widely expected to.
कुछ और लोगों ने भी दावेदारी पेश की है। उनके सबसे करीबी प्रतिद्वंदी फ्लोरिडा के गवर्नर रॉन डिसेंटिस हो सकते हैं। हालाँकि उन्होंने अब तक अपनी दावेदारी पेश नहीं की है। पिछले साल जब फ्लोरिडा में ट्रंप के घर पर रेड हुई थी और उन पर दो महाभियोग चल रहे थे, तब ट्रंप को रिपब्लिकन वोटर्स और रिपब्लिकन पार्टी से काफी ज्यादा समर्थन मिला।
Now, when Donald Trump's Mar-a-Lago home in Florida was raided by the FBI last year and when he had those two impeachment trials, there was a boost in support for him amongst Republican voters and Republicans.
आमतौर पर ऐसा माना जा रहा है कि उनके खिलाफ ये मामला हो या दूसरे मामले हों, इससे उनका रिपब्लिकन पार्टी की तरफ से नॉमिनेशन पक्का हो सकता है।
So I think the general view is that uh, this case against him and other cases against him will probably secure the Republican nomination.
फिर 2024 के चुनाव में शायद जो बाइडन से उनका मुकाबला होगा। हालाँकि बाइडन ने भी फिलहाल चुनाव में उतरने की बात नहीं की है।
And then we get on to the 2024 presidential race itself.
उम्मीद है वो ऐसा जल्द कर सकते हैं। यानी मुकाबला बिल्कुल साल 2020 की तरह हो सकता है।
He is probably likely going to face Joe Biden, who hasn't announced he's running, but is again expected to announce that.
पर क्या इन चुनावों में ट्रंप अपने नए वोटरों को जोड़ पाएंगे?
So we've got a rematch of 2020.
ये एक बड़ा सवाल है। उदाहरण के तौर पर उपनगरीय इलाकों में रहने वाली महिला वोटर्स की एक बड़ी संख्या है।
Uh, whether or not that the presidential race itself brings Donald Trump any new voters is the big question.
क्या वो एक ऐसे शख्स को समर्थन देंगी जिस पर एक पॉर्न स्टार को पैसे देने का आरोप है?
So, for example, very country of women, will they want to back someone who's been accused of giving hush money to a porn star?
और उनके खिलाफ दूसरे मामले भी आने वाले हैं, जैसे जॉर्जिया के नतीजों को नहीं मानना और 6 जनवरी को हुए दंगे का मामला। पर वोटर्स क्या करेंगे, क्या उन्हें इस सबसे कोई फर्क पड़ेगा, ये साफ नहीं अभी।
And then there are other cases coming down the pipeline.
against him, the January 6th riots.
और ताज़ा जानकारी के लिए सीधे चलते हैं न्यूयॉर्क, जहां मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार सलीम रिजवी। सलीम साहब, ये कानूनी प्रक्रिया कब तक चलेगी और कब खत्म होगी और ये कितनी बड़ी मुश्किल है डोनाल्ड ट्रंप के लिए?
देखिए, ये पूरा मामला शुरू होगा इनके अरेस्ट के बाद, जो एक्सपेक्टेड है ट्यूसडे को ये आएंगे, अरेस्ट होंगे, उसके बाद सारे चार्जेस पढ़े जाएंगे और फिर वहां से एक सिलसिला शुरू होगा, जो कि एक ट्रायल जूरी के सेटअप होने में भी महीनों लग जाते हैं। तो ये पूरा मामला आप समझ लें कि काफ़ी कई महीने खींच सकता है सिर्फ ट्रायल शुरू होने में। इसमें एक चीज़ ये अहम है कि इनकी मुसीबत इस तरह से भी कोई ख़ास इस मामले में नहीं हो सकती है कि ये एक एस्पेक्ट है कि जो ग्रैंड जूरी थी उसने जो इंडाइटमेंट किया है वो एक प्रोबेबल कॉज के उस पर कि भाई कोई ऐसी वजह है जो इन पे आरोप लगाए जा सकते हैं, तो वो प्रोबेबल कॉज पे लगा दिया गया, ये इंडाइटमेंट हो गया। लेकिन जब ट्रायल जूरी आती है तो उसको ये कहा जाता है कि बियॉन्ड रीजनेबल डाउट, मतलब कि कोई शक हो, शंका शुबा न रह जाए इसमें पूरा जो इंडाइटमेंट हो, तो वो ट्रायल जूरी के लिए बड़ा हाई बार है और वो बड़ा मुश्किल काम है इस मामले में। ये एक्सपर्ट्स का कहना है, जाहिर है कि जो लीगल एक्सपर्ट्स कुछ हैं वो ये कह रहे हैं कि इसमें प्रूव करना खासा मुश्किल होगा। तो ये सारा मामला ट्रंप साहब के लिए है, लेकिन वो जाहिर है कि उसको पॉलिटिकल बोनांजा है उनके लिए, पॉलिटिकल जो फंड रेजिंग है और अपने समर्थकों को इकट्ठा करना, उसके लिए ये पूरा उसका इस्तेमाल कर रहे हैं।
जी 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 सलीम साहब, और ऐसी खबरें भी आ रही हैं कि सुरक्षा के इंतजाम हैं, पुलिस चाक चौबंद है और क्योंकि अंदेशा है कि ट्रंप समर्थक हंगामा कर सकते हैं, ग्राउंड पर आप क्या देख रहे हैं?
जी, यहाँ पर अड़तीस हज़ार के करीब जो एनवाईपीडी के अधिकारी हैं और पूरे पुलिस वाले हैं, उनसे कहा गया है कि भाई आप आ जाएं और पूरे यूनिफॉर्म में आएं और उनको जगह-जगह तैनात कर दिया गया है आज ही से। ये खतरा कहा जा रहा है कि कुछ ट्रंप के समर्थक जो हैं वो हिंसक हो सकते हैं और प्रदर्शन वगैरह होंगे तो वो मुश्किल होगी, लेकिन बड़ी चाक चौबंद है न्यूयॉर्क की पुलिस, तो वो आसान नहीं है।
बहुत बहुत शुक्रिया सलीम साहब इस जानकारी के लिए। ब्रिटिश काल में बने देशद्रोह कानून को लाहौर हाई कोर्ट ने अमान्य करार दिया है। इसे लेकर आवाजें उठ रही थीं कि इसका इस्तेमाल कर बोलने की आज़ादी पर रोक लगाई जा रही थी। इस पर क्या कह रहे हैं वहां के लोग, देखिए बीबीसी संवाददाता अली काजमी की इस रिपोर्ट में।
पाकिस्तान पीनल कोड का सेक्शन 124 है। ये वो कानून है जिसको रिसेंटली लाहौर हाई कोर्ट के एक जज ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार देकर इसको स्ट्राइक डाउन करने का फैसला सुनाया है। आम अल्फाज में इस कानून को सेडिशन लॉ या बगावत का कानून कहा जाता है। अंग्रेज़ों ने अठारह सौ सत्तावन की जंग के बाद हिंदुस्तान में इस कानून को नाफिज किया था। इस कानून के मुताबिक अगर कोई शख्स हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई बात कहता या लिखता है तो उसके ख़िलाफ़ इस कानून के तहत मुकदमा किया जा सकता है और उसको तीन से दस साल तक की कैद बा मुशक्क़त की सज़ा सुनाई जा सकती है। हिंदुस्तान की तारीख़ में बहुत से लोगों पर यह मुकदमा किया भी गया, जिनमें महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, गंगाधर तिलक और, और बहुत से दूसरे लोग शामिल हैं। पार्टीशन के बाद हिंदुस्तान और पाकिस्तान को यह कानून विरसे में मिला। पॉलिटिकल एक्टिविस्ट और पॉलिटिशियंस के ख़िलाफ़ इस कानून का इस्तेमाल किया जाता रहा।
ये लोगों को पता नहीं चलता कि एक दफ़ा जब गद्दारी का इल्ज़ाम लग जाता है तो आपकी ज़िंदगी तब्दील हो जाती है, बहुत सारे मसाइल हो जाते हैं, बहुत सारे लोग डर के मारे आपसे पीछे हट जाते हैं। तो ये बहुत पावरफुल वेपन था ब्रिटिश के पास भी और पाकिस्तान हिंदुस्तान की हुकूमतों के पास भी कि वो इस तरह से किसी का भी करियर, किसी की भी ज़िंदगी ख़राब कर दें। तो मुझे तो ज़ाती तौर पे बहुत खुशी हो रही है क्योंकि अभी भी ये केस अंडर ट्रायल था, हम अंडर ट्रायल थे, हम जमानत पे बाहर थे, तो अब इंशाल्लाह ये केस जो है ख़त्म हो, हो जाएगा क्योंकि वो के वो जो कानून ही है उसी को कालअदम करार दे, दे दिया गया।
अभी तो इस पे जो रिसीविंग एंड पे है आजकल के हालात में, तो वो तो इमरान खान साहब और उनकी पार्टी है। आई थिंक ये लॉ स्ट्राइक डाउन होने के बाद they will be the biggest beneficiary, और वो मीडिया हाउसेस या वो जर्नलिस्ट जो क्रिटिकल हैं करंट स्टेट पॉलिसीज़ के, दे आर द बेनिफिशरीज, उनको फ़ायदा होगा।
और द वॉल स्ट्रीट जर्नल के लिए काम करने वाले इवान गर्शकोविच को जासूसी के आरोप में रंगे हाथों रूस ने गिरफ्तार किया है, लेकिन वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इन आरोपों को पूरी तरह खारिज किया है। व्हाइट हाउस ने भी कड़े शब्दों में इसकी निंदा की है। देखिए बीबीसी संवाददाता स्टीव रोजनबर्ग की ये रिपोर्ट।
जब इवान गर्शकोविच को अदालत से बाहर लाया जा रहा था तो उनकी एक झलक दिखी। रूस में गिरफ्तार किए गए एक अमेरिकी पत्रकार, जिन पर America के लिए जासूसी करने का आरोप है, इसके लिए उन्हें 20 साल की सजा हो सकती है। वॉल स्ट्रीट जर्नल के लिए काम कर रहे गर्शकोविच रूस मामलों के लिए अनुभवी पत्रकार हैं। उन्हें मॉस्को से हजारों मील दूर येकातेरिनबर्ग में हिरासत में लिया गया। सिक्योरिटी सर्विस ने दावा किया है कि वो एक डिफेंस फैक्ट्री के बारे में गुप्त जानकारी इकट्ठा कर रहे थे।
पत्रकारिता की आड़ में एक जर्नलिस्ट वीज़ा और मान्यता के साथ ये शख्स पूरी तरह से अलग गतिविधियों को अंजाम दे रहा था। येकातेरिनबर्ग में वो जो काम कर रहे थे वो पत्रकारिता नहीं थी।
वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इन आरोपों को सिरे से खारिज किया है। उसने इवान गर्शकोविच को एक भरोसेमंद, समर्पित रिपोर्टर बताया है। व्हाइट हाउस ने इस पर कुछ ऐसी प्रतिक्रिया दी।
जासूसी के आरोप बेतुके हैं। रूस जिस तरह से अमेरिकी नागरिकों को निशाना बना रहा है वो स्वीकार नहीं किया जा सकता। हम इवान गर्शकोविच को हिरासत में लेने की कड़े शब्दों में निंदा करते हैं।
रिपोर्टर को मॉस्को के इस कोर्ट में लाया गया, लेकिन उनके वकील को उनसे मिलने की इजाजत नहीं दी गई।
हमारे यहाँ इसी तरह की न्याय व्यवस्था है। उन्होंने मुझे अंदर नहीं जाने दिया।
जहां तक मुझे याद है, शीत युद्ध के बाद ये पहली बार है जब एक पश्चिमी देश के पत्रकार को रूस में जासूसी के आरोप में गिरफ्तार किया गया है। इससे पता चलता है कि रूस और पश्चिमी देशों के बीच इस वक्त कितना तनाव है। इससे ये भी पता चलता है कि रूस की आलोचना करने वालों को चुप कराया जा रहा है। रूसी पत्रकार लंबे वक्त से दबाव में हैं। मिखाइल अफानासेव पर इस हफ्ते ट्रायल शुरू हुआ है। उन्होंने लिखा था कि रूस की दंगारोधी पुलिस किस तरह यूक्रेन में लड़ने से मना कर रही है। अब एक अमेरिकी रिपोर्टर कस्टडी में है। उनके केस को टॉप सीक्रेट बताया जा रहा है। उनके रिहा होने की संभावना बहुत कम है। रूस की अदालतों में निन्यानवे फीसदी से ज्यादा मामलों में दोषी साबित किया जाता है।
हम अक्सर दुल्हे या दुल्हन या फिर घर आए मेहमानों का स्वागत करते हैं, लेकिन गुजरात का एक गांव है जहां लोग तिलक और चुनरी के साथ गधों का स्वागत करते हैं। लेकिन ऐसा क्यों कर रहे हैं वहां के लोग? क्यों ये गधे इतने खास हैं? देखिए बीबीसी के सहयोगी पत्रकार बिपिन टंकारिया की इस रिपोर्ट में।
આ ગધેડા અમે લાખ લાખ રૂપિયાના વેચ્યા છે।
तिलक और चुनरी के साथ यहाँ किया जा रहा है गधों का स्वागत। इतना ही नहीं, प्रेग्नेंट मादा गधों के लिए यहाँ गोद भराई का भी आयोजन किया गया है।
ये कार्यक्रम हालारी प्रजाति के गधे पालने वालों में जागरूकता बढ़ाने के लिए किया गया। इसे सरकार और सहजीवन ट्रस्ट नामक संस्था ने साथ मिलकर आयोजित किया। हाल के दिनों में पैदा हुए गधों का भी इस कार्यक्रम में स्वागत किया गया।
પ્રેગ્નન્ટ થઈ.
हालारी को गधों की बेहतरीन प्रजातियों में माना जाता है। हाल ही में ऐसी खबरें आई थीं कि इस प्रजाति के गधे का दूध सात हजार रुपये प्रति लीटर के हिसाब से बिका था। भारा भाई भुंडिया पिछली कई पीढ़ियों से भेड़, बकरी और हालारी प्रजाति के गधे पालने का काम कर रहे हैं।
અમે મારા દાદાના દાદા કહેતા હતા કે અમારે આ ગાદર, કૂતરા અને ગધેડા વર્ષો જૂનો અમારો ધંધો છે.
हमारे दादाजी कहते थे कि भेड़, बकरी, गधों को पालने का काम हम लोग काफ़ी पहले से कर रहे हैं।
વર્ષોથી અમારો ધંધો વ્યવસાય આના છે અને અમે આમાં ને આમાં નભીએ છીએ અને અમારા બસ રોટલા આમાં.
इसी पर हम निर्भर रहे हैं। इसके सिवा हमारी कोई पहचान नहीं है।
सौराष्ट्र के जामनगर, द्वारिका और इसके आसपास के इलाकों को हालार क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। यहाँ पाए जाने वाले गधों को हालारी गधे कहा जाता है। हालारी गधे के दूध को काफ़ी पौष्टिक माना जाता है। इसका दूध कई जगह कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में इस्तेमाल होता है।
2015 में हलारी गधेरा का कोई रिकॉग्निशन नहीं था, पर ये ब्रीड इतना यूनिक है और हम लोग पॉपुलेशन इसको मॉनिटर कर रहे थे। दो साल हम लोगों ने मॉनिटर किया तो अभी करीब करीब 154 ब्रीडर्स है जो कि हलारी रखते हैं।
इस प्रजाति के गधे विलुप्त होने के कगार पर पहुँच चुके हैं। 2015 में इनकी कुल संख्या 1100 थी, जो अब घटकर 472 रह गई है। गुजरात सरकार सहजीवन एनजीओ के साथ मिलकर इनके संरक्षण का प्रयास कर रही है।
और कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट B B C Vidit. आज के लिए इतना ही। BBC Duniya के साथ हम मिलेंगे आपसे सोमवार को इसी वक्त।